Hello everyone, welcome to my channel again. And इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं leetcode weekly contest 292 का first and second problem. Okay, so आज leetcode जैसे ही कॉन्टेस्ट शुरू हुआ उसका तो वेबसाइट सही से वर्क नहीं कर रहा था, तो मैंने कॉन्टेस्ट दिया नहीं है, बट उसके बाद मैंने solve किया। ओके, एंड इस वीडियो में हम लोग उसके अप्रोच को डिस्कस करने वाले हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन पे मूव करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो एज यूजुअल आप Subscribe कर लो एंड एक बार चैनल के जाकर डिस्क्रिप्शन में चेक करो एंड बेनिफिशियल लगे तो Subscribe करते हुए जाना। ओके, सो क्वेश्चन पे मूव करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। ओके, तो क्वेश्चन में क्या देगा कि आपके पास एक स्ट्रिंग है नम एंड आपको उसमें सबसे लार्जेस्ट इंटीजर फाइंड आउट करना है जो कि गुड होगा। अब उसका क्या है कि एक सब स्ट्रिंग है तीन लेंथ का एंड सारे के सारे यूनिक डिजिट है। कहने का मतलब कि जो स्ट्रिंग है आपका दिया हुआ, ठीक है, आपका एक स्ट्रिंग दिया हुआ एस है, तो आपको यहाँ पे स्ट्रिंग में कंटिन्यू तीन डिजिट के एक सब स्ट्रिंग जो मिल रहा है, तो ये इसमें सारे कैरेक्टर इक्वल होंगे, लाइक वन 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 हो सकता है या टू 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 हो सकता है। ऐसे करके आपको जितने भी मिलेंगे उन सबका जो मैक्सिमम है वो आपको निकालना है। ओके, तो एज ये आप इस टेस्ट केस में देख सकते हो, इस टेस्ट केस को मैं करता हूँ पहले कॉपी, उसके बाद इसको यहाँ पे डिस्कस करते हैं। ओके, तो ये ऐसे है, और थोड़ा सा फॉन्ट कर लेते हैं बड़ा। ओके, तो ये टेस्ट केस जो दिया हुआ है इसमें देखिए हमारे पास ऐसे गुड सब स्ट्रिंग काफ़ी हो रहे हैं। एक सब स्ट्रिंग तो आपका सेवन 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 जो हाईलाइटेड है, एक आपका थ्री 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 यहाँ पे होगा, यहाँ से कंटिन्यू थ्री, ठीक है। एक और जो आपका है ये वाला, यहाँ से अगर हम तीन आगे जाएंगे तो ये भी होगा। तो आपके पास टोटल तीन ऐसे गुड सब स्ट्रिंग है, ऐसे गुड नंबर हैं। इन सब में मैक्सिमम कितना होगा, तो मैक्सिमम तो हमें ये मिला सात सौ सतहत्तर जैसा है, तो ये हमें मैक्सिमम यही प्रिंट करना। ओके, तो एक तो तरीका ये है कि आप स्ट्रिंग के फर्स्ट कैरेक्टर से आई माइनस टू कैरेक्टर जाओ, यहाँ तक जाते हैं हम, और यहाँ से I, I plus one, I plus two आपने चेक किया, ठीक है। यहाँ से आप ऐसे चेक कर लो तो तीनों इक्वल हो रही है, तो एक आपका बन गया। नेक्स्ट टाइम जैसे मान लो यहाँ से चेक करते आओगे तो ये ऐसे होगा, फिर ये ऐसे होगा, सिमिलरली ऐसे होगा, यहाँ पे ऐसे होगा। अब फिर से मिल गया मुझे, अब इनका और इनका मैक्सिमम लेंगे तो फिर से यही है। उसी तरह आप यहाँ से यहाँ तक चेक करोगे और ये यहाँ से यहाँ तक चेक होगा, जो मैक्सिमम होता जाएगा वो हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो दूसरा तरीका आपसे ये कर सकते हो आप, लाइक देखो जो भी आंसर होगा या तो वो जीरो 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 होगा और जीरो वन टू ऐसे लेके, या तो नाइन तक ही जाएगा, मीन्स ठीक है, हमारे क्योंकि तीन है तो नंबर में ऐसे ही कुछ होगा, ये one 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 two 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 ऐसा कुछ होगा। आप इनका मैक्सिमम का फर्स्ट डिजिट ही रखो हमेशा, मैक्सिमम का जो जो भी नंबर मिल रहा है उसका फर्स्ट डिजिट को मैक्सिमाइज कर चलो। एंड अगर आपका जो ठीक है, यहाँ पे हमें मिल रहा था कि सात तीन तीन है, इनका मैक्सिमम कितना सेवन, अब सेवन को तीन बार प्रिंट कर दो। अगर हमारा स्ट्रिंग एम्प्टी है, कहीं पे कुछ नहीं मिला तो जस्ट एम्प्टी स्ट्रिंग ही चला जाएगा। एक ऐसे भी आप कर सकते हो, बट आई थिंक ये करना ज़्यादा सिंपल ईजी है। तो आपको मैं कोड दिखाता हूँ, इस क्वेश्चन में और ज़्यादा कुछ टफ था नहीं। ओके, तो एक एम्प्टी स्ट्रिंग जो मैंने फाइनल स्ट्रिंग जो है रखी है एस, यही मेरा आंसर को कंटेन कर रहा होगा। अभी कुछ नहीं है तो हमारे पास एम्प्टी स्ट्रिंग है। साइज यहाँ पे मैंने इन कैलकुलेट किया, I plus two less than n रखा है ताकि फिर से मुझे वो चेक करना ना पड़े। मीन्स ये लास्ट पोजीशन होगा जहाँ से मुझे तीन के सब स्ट्रिंग मिल रही होगी। चेक किया मैंने सब स्ट्रिंग, अगर तीनों कैरेक्टर इक्वल हैं तो हमारा जो सब स्ट्रिंग तीन लेंथ का मैंने लिया उसको मैक्सिमाइज कर दिया एस के साथ, और जो मैक्सिमम होगा वो स्टोर कर दिया एस में। तो lastly after checking all the values हमारे पास क्या होगा, एस के एस में हमारा जो मैक्सिमम जो होगा इंटीजर वो स्टोर होगा एज स्ट्रिंग में, एंड ये हमने रिटर्न कर दिया। ओके, सो इस क्वेश्चन में इतना ही था एंड ये क्वेश्चन काफ़ी ईजी था। ठीक है, अब क्वेश्चन सेकंड पे मूव करते हैं। सेकंड क्वेश्चन आई थिंक अच्छा क्वेश्चन है एंड बेसिकली क्या होता है, बहुत सारे बिगनर्स लोगों में तो ये खास कर लिंक्ड लिस्ट ट्री वगैरह जो होती है काफ़ी मतलब उनको टफ सा लगता है। ओके, सो इस क्वेश्चन को आप अगर बिगनर्स हो तो ज़रूर से ट्राई करना खुद से पहले, उसके बाद ही आप मतलब ये आगे प्रोसीड करना वीडियो पे। ठीक है, एंड वन थिंग कि आपको जो सॉल्यूशन मैं एक्सप्लेन किया हूँ फर्स्ट का, सेकंड का जो आगे मैं एक्सप्लेन करूँगा, तो कोड का लिंक नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा एंड क्वेश्चन का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगा। ओके, सो आप एक बार ज़रूर से विजिट करना। सेकंड क्वेश्चन को शुरू करते हैं। यहाँ पे क्या है कि आपके पास एक रूट है, सो बाइनरी ट्री है, आपका एक रूट होगा। ठीक है, आपको क्या करना है, उन सारे नोड्स की काउंटिंग को रिटर्न करना, means number of nodes having the value equal to average of the sub tree. Means अगर हम फोर को देख रहे हैं तो फोर का जो पूरा जो सब ट्री है ये, इसका जो एवरेज होगी अगर ये रूट की वैल्यू के इक्वल है तो ये एक वैल्यू जो है हमारा आंसर में काउंट होने वाला। और यहाँ पे एवरेज को क्या करना, अगर 5.2 आ रहा तो हमें एवरेज 5 लेना, तो ये राउंडेड डाउन करनी है हमें एवरेज को नियरेस्ट इंटीजर के पास में। ओके, एंड ये बेसिकली सब ट्री का मतलब बता रहा है कि सारे इसके डिसेंडेंट ये और इसका सारा चाइल्ड जो है ये इसका सब ट्री कहला रहा। ओके, तो यहाँ पे अगर हम देखें इस फोर के लिए तो हमारा जो सबका सम होगा four eight zero one five six, इसका सम हमारा ट्वेंटी फोर है, तो ट्वेंटी फोर और टोटल एवरेज कैसे निकालना है, sum divided by number of element, तो सम यहाँ पे तो ट्वेंटी फोर हो गया, नंबर ऑफ एलिमेंट कितने, थ्री इस साइड में three two five and one six, तो ट्वेंटी फोर बाई सिक्स फोर। तो ये जो वैल्यू है इसकी रूट की वैल्यू के बराबर है, तो ये एक नोड जो होगा ये काउंट हो गया हमारा आंसर में। सिमिलरली अगर हम फाइव के देखें तो फाइव क्या है, फाइव और सिक्स, इलेवन, इलेवन बाई टू, इस, इस वाले रूट के लिए अगर मैं इमेज को कॉपी कर सकूँ, कॉपी इमेज, यस, ओके, तो आपको मैं यहाँ पे शो करता हूँ। तो यहाँ पे देखते हैं एक बार कोशिश करके, पेस्ट होती है, यस पेस्ट हो गई। हम्म, अभी जाओ भाई, थोड़ा सा टाइम ले रहा है, चलो ठीक है। तो अब तक मैं इसी, इसी पे कंसिडर करता हूँ। फिर यहाँ पे देखो फाइव के पास में दो नोड होंगे, फाइव एंड इसका एक चाइल्ड सिक्स है, तो यहाँ पे एवरेज देखेंगे तो इलेवन बाई टू जो कि फाइव फिर से आ जाता है, फाइव पॉइंट अगर फाइव है, ठीक है, तो इसको हम नियरेस्ट इंटीजर फाइव पे ले जाएंगे एंड ये रूट फिर से फाइव के इक्वल है, तो हमारा एक और आंसर काउंट होगा। सिमिलरली अगर मैं सब ट्री विथ जीरो देख रहा हूँ तो जीरो पे सम जो है जीरो होगा, जीरो बाई वन फिर से जीरो होगा, तो ये एक आंसर काउंट होगा। सिमिलरली वन पे तो वन बाई वन नहीं होगा, ठीक है। ऐसे सिंगल आप देखो तो कोई भी जो सिंगल रूट है, मीन्स सिंगल है जो लीफ नोड पे है, तो वो ऑलवेज क्या होगा, वो आंसर में काउंट हो जाएगा। एक तो ये जो है आपका मतलब ये आंसर हो जाएगा, बट हमारे सॉल्यूशन में इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम सिमिलरली क्या करेंगे, सेपरेटली हर एक हर एक नोड के लिए उसके लेफ्ट और राइट जो भी उसका चाइल्ड है तो उसको कैलकुलेट करेंगे, वहाँ से सम आएगा, सम जो होगा वो बेसिकली चलता है जगह रिकर्सिवली, ओके। तो हम उस पर आएंगे उस पार्ट पे। तो सिमिलरली हम देख सकते हैं यहाँ पे टोटल हमारे पास फाइव नोड हैं जिसका जो एवरेज है उसके एंड उसके सब ट्री का, तो एवरेज जो है उसकी रूट के वैल्यू के बराबर है, तो हमें यही काउंट करना बताना है, ओके। सो अब चलते हैं क्वेश्चन पे, ओके। यहाँ इमेज भी आ गया अब तो, ठीक है। अब हमें क्या करना है सॉल्यूशन में, क्या करना, अब देखिए हमें हर एक नोड के लिए अगर हमने चेक किया तो जाहिर सी बात है इस नोड के लिए पहले चेक किया पूरा और इस नोड के इधर चेक किया पूरा, फिर इसके लिए आंसर, तो ये हमारा आंसर में काउंट हो गया। मान लो ये काउंट हुआ या नहीं हुआ जो भी, तो यहाँ पे काउंट हो रहा है। फिर हम सेपरेटली इस नोड के लिए करेंगे और फिर से हम नीचे जाएंगे पूरा चेक करेंगे एंड फिर से अगर नहीं हो रहा या हो रहा तो उसके हिसाब से यहाँ पे आएगा। तो क्या हो रहा हमारे पास कि अगर हम फोर के लिए चेक करें तो ये जो चीज़ ऑलरेडी कैलकुलेट हो रखा, तो दोबारा हमें एट को ज़रूरत नहीं है चेक करने के लिए। अगर हम कहीं ना कहीं उसकी वैल्यू को स्टोर रखें कुछ इस तरह की जो यूज हो रही है, मीन्स एक चीज़ को दोबारा कैलकुलेट नहीं करना, एक चीज़ पहले ही इतना कैलकुलेट हो रखा और इस चीज़ को हम बाहर दूसरे वाले पार्ट में यूज़ करने वाले हैं, तो इसको क्यों ना एकदम बेसिक वाले पार्ट से चलें। ऐसे ये भूल भुलैया वाला मान लो ऐसे कुछ है, ये वाला पार्ट जो है इसका यूज़ कर रहा है, ये वाला पार्ट इसका यूज़ कर रहा है, ये वाला पार्ट इसका यूज़ कर रहा है, इसका वाला पार्ट यस कहीं यहाँ पे होगा बंदी होगा यहाँ यूज़ करेगा, और ये वाला पार्ट इंडिपेंडेंट है, मीन्स इसका जो सब ट्री है इसका सब ट्री होगा ये, और इसका मान लो ऐसा कुछ होता है सब ट्री, तो नीचे हर कोई एक कैलकुलेट, हम इसको बैक ट्रैक करेंगे एंड फाइनल पोजीशन से यहाँ सबसे जो इसका लीफ नोड है यहाँ से हम शुरू करेंगे अपना, एंड यहाँ से हम क्या करेंगे, अब इसका लेफ्ट और राइट में जितने भी सम है तो एवरेज बेसिकली एवरेज क्या होगा, लेफ्ट सम अगर हम देख रहे हैं तो लेफ्ट सम होगा, ठीक है, एंड राइट सम एक होगा अपना, एंड इसके साइड में हमें एक और नंबर चाहिए कि लेफ्ट में कितने काउंट हो रखे हैं, तो एल काउंट अगर हम देखें, ठीक है, और यहाँ पे आर काउंट होगा। अब हमारा किसी पार्टिकुलर नोड पे अगर हम जा रहे हैं, इस नोड पे हैं भी हैं, इसमें क्या होगा, हमारे रूट की वैल्यू, ठीक है, ये हमारे रूट की टोटल हम सम देख रहे हैं, टोटल सम हमारे रूट की वैल्यू होगी प्लस हमारा एल सम होगा, ठीक है, एल सम के लेफ्ट वाला पार्ट का सम, एल सम के बाद राइट सम होगा, एंड ये करने के बाद क्या होगा, इतना तो हमारा सम हो गया टोटल, और नंबर ऑफ एलिमेंट कितने, वन तो इस रूट के लिए, वन मैं दे रहा हूँ इस रूट के लिए, ठीक है, मान लो अगर इसका होता तो, एंड एल काउंट दे रहा हूँ जो उसके लेफ्ट सब ट्री का काउंट होगा, means number of node, and R count जो बेसिकली बता रहा है कि उसके राइट में कितने सब ट्री हैं, नंबर ऑफ नोड है। तो ये बेसिकली इसका क्या होगा, यहाँ पे एवरेज निकल के आएगा, और ये एवरेज अगर रूट की वैल्यू से मैच कर गया तो हमारा जो आंसर होगा वो एक इंक्रीज कर जाएगा। और यही चीज़ मुझे क्या करनी है, डीएफएस जैसा समझिए, सबसे लास्ट पोजीशन तक, यहाँ से रूट से सबसे लास्ट पोजीशन तक गया और यहाँ से वैल्यू कैलकुलेट करते हुए बैक ट्रैक बैक ट्रैक पीछे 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 और यहाँ तक हम आने वाले हैं फॉर एवरी नोड। ओके, तो इसकी वैल्यू यहाँ तक कैलकुलेट हुई, इस वाली वैल्यू में इसकी जो इसके पूरे वैल्यू, ये इस नोड का सारा सम, ये जो टोटल सम है, ये सब सम इसके लिए वापस रिटर्न होगा, यहाँ से रिटर्न हो गया ये वैल्यू, और जितनी इसकी ये, ये वाली वैल्यू है, ये वाली वैल्यू भी मुझे रिटर्न चाहिए, तो बेसिकली हमें रिटर्न में दो वैल्यू चाहिए, ठीक है, इस नोड के लिए। उसी तरह इसका राइट वाला जब पार्ट कैलकुलेट करके फिर से यही दोनों वैल्यू यहाँ पे आएगा वापस, और ये दोनों वैल्यू आएगा चूँकि, तो फिर ये यही वाला कंडीशन फिर होगा, रूट की वैल्यू एल सम आ रखा, आर सम आ रखा, एल काउंट आ रखा, आर काउंट आ रखा एंड वन है। फिर से यहाँ पे चेक करेंगे एंड फिर ये दोनों वैल्यू रिटर्न कर लेगा। सिमिलरली सारे नोड जो होगा इस तरह रिटर्न करता जाएगा एंड हमारा फाइनल जो होगा वो आंसर तैयार होगा। ओके, तो ये तो हो गया सॉल्यूशन पार्ट। एंड इसमें कोड में बेसिकली आपको मतलब बहुत से लोगों को कोड करना ऐसे समझ में आ रहा होता है कि ऐसे करना है, बट ये कोड किस तरह करना है प्रॉब्लम वो होती है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दिया कि हमने दो वैल्यू को रिटर्न किया, तो हमारे पास या तो वेक्टर के रूप में आप अब इसको रिटर्न कर लो, ठीक है, या तो आप इसको पेयर वाइज रखो। तो मैंने यहाँ पे पेयर यूज किया है, आप इसको दो वैल्यू के लिए एक वेक्टर बना लो and vector zero and vector zeroth index पे एंड वन इंडेक्स पे सिमिलरली वैल्यू रखोगे तो आपको भी चलेगा, ठीक है। तो ये हो गई। अब आपको हम दिखाते हैं यहाँ पे कोड अपना। यहाँ पे सिंपली रूट पे मैंने डी एफ एस अप्लाई किया, ठीक है। रूट पे डी एफ एस अप्लाई करने के बाद आपका जो होगा वो यहाँ पे आपका जो होगा पेयर बेसिकली रिटर्न कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे क्योंकि हमने देखा था यहाँ पे मुझे एल अगर लेफ्ट वाले पार्ट पे जा रहे हैं तो एल सम भी चाहिए और एल काउंट भी चाहिए। तो यहाँ पे पेयर मैंने रिटर्न किया है, return type D F S, root आ रही है इसमें और कुछ नहीं आ रहा वैल्यू, ठीक है। एंड उसके पहले ग्लोबली जो वैल्यू वेरिएबल आंसर मैंने रखा ताकि सारे आंसर कैलकुलेट होता चला जाएगा। ओके, अगर आपने इसको यहाँ पे डिक्लेयर किया तो आपको इसमें पास करना होगा एंड उसके बाद आपको जो भी है वो आप उसको, उसको उस तरह हैंडल करोगे। ओके, तो अगर जो रूट है वो नल है, अगर रूट नहीं है मीन्स अगर हम टेन जीरो का लेफ्ट में देख रहे हैं या राइट में देख रहे हैं तो रूट नहीं है, अगर रूट नहीं है तो हमारा कुछ नहीं है तो जीरो और जीरो रिटर्न होगा, नहीं तो इसके लेफ्ट से कैलकुलेट होते हुए आ रहा होगा एंड राइट से कैलकुलेट होते हुए आया। लेफ्ट से क्या कैलकुलेट होके आएगा, जो भी आएगा उसमें दो वैल्यू होगी, L sum and R, L sum और एल साइज बेसिकली। तो फर्स्ट में मैंने साइज रखा, साइज बेसिकली काउंट है ये, उसकी कितनी नंबर ऑफ नोड है, एंड एल सम जो है टोटल सम है लेफ्ट साइड का, आर जो होगा राइट साइड का सम एंड आर साइज जो होगा राइट साइड में कितने नंबर ऑफ नोड है। फिर से वही वाला काम किया मैंने, L sum plus R sum plus current value जो मैंने आपको बताया था, L size plus R size, तो नम-, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट ये हो गया एंड टोटल सम जो हमारा उस सब ट्री का ये हो गया। अगर वो करंट वैल्यू के मीन्स करंट जो नोड है उसकी वैल्यू के इक्वल हो रहा है तो आंसर प्लस प्लस, नहीं तो कुछ नहीं करना हमें। उसके बाद मैं रिटर्न कर दूंगा left side right side plus one, तो ये आपका हो जाएगा टोटल बेसिकली। साइज अगर देख रहे हैं तो साइज ये रिटर्न होगा, वन क्यों ऐड कर रहा हूँ वो करंट नोड के लिए, और सम ये हो जाएगा और इस करंट वैल्यू को भी ऐड कर दिया। एज इट इज आपको जो यहाँ पे बताया था ये वाली वैल्यू काउंट होगी एंड यही वैल्यू रिटर्न भी करनी है। तो जो वैल्यू यहाँ पे देखो, जो वैल्यू कैलकुलेट की यहाँ पे, अगर आप चाहो तो इस चीज़ को एक वेरिएबल में रख लो एंड उसके बाद रिटर्न कर दो, और इस चीज़ को चाहो तो दूसरे एक वेरिएबल में रख लो, total size and total sum या टेम्प्रेरी सम जैसे भी। ओके, सो फाइनली क्या होगा हमारे पास, टोटल सम हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट जो भी इक्वल हो रही है एवरेज के। ओके, सो इस वीडियो में इतना ऐसा है एंड आई होप दोनों वीडियो, दोनों क्वेश्चन का आपको जो है सॉल्यूशन एक्सप्लेनेशन सबको समझ में आया होगा। एंड आपको किसी भी तरीके का अगर डाउट रहता है तो आप कमेंट में पूछो एंड कमेंट में पूछने टाइम पे लाइक क्लियर कर देना कि आप किस क्वेश्चन के रिगार्डिंग कुछ पूछ रहे हो। ओके, सो कभी-कभी हो सकता है किसी तरह का कन्फ्लिक्ट हो तो। ओके, एंड वन अगेन कि दोनों क्वेश्चन का link of code and question का लिंक नीचे ऑफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। एंड uh, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। Till now bye bye.